असलाम अलेकम स्टूडेंस आज हम पढ़ेंगे टेंथ क्लास की फदीफ का स्मार्ट स्लेबर्स के मताबक सेकिंड टॉपिक जुनर टंबर 10 का सिंपल पैंडूलम तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे अब बेटा जी क्वेशन आप से यह पूछा जाएगा पेपर के अंदर हमने यह चीज़ प्रूफ करना होगी कि क्या जो सिंपल पैंडूलम है यह सिंपल हार्मोनिक मोशन को एग्जिक्यूट करता है या नहीं करता है तो इस सारे क्वेशन को हम एक्स्पेंड करेंगे यहां पे तो सबसे पहले इसकी डायग्राम को एक्स्पेंड करूँगा डायग्राम आपको नजर आ रही है कि यह एक हमारी फिक्स एंड है जिसके साथ हमने एक लाइट सट्रिंग को अटेच किया हुआ है इस सट्रिंग के साथ आपने एक बोब को अटेच करना है अब यह बोब यहाँ पे बिलकुल स्टेशनरी है यहाँ पे बॉब की कोई भी मोशन नहीं है अब देखें जरा इस बोब की यह वाली पॉजिशन हमारे पास मीन पॉजिशन होगी और इस बहुत पे अगर हम force लगा के इसको किसी भी position की तरफ ले के जाते इसकी जो minimum और maximum position तक ले के जाएंगे जैसे हम नाम देंगे extreme position का तो then इसका क्या case होगा वो सारा हम इसकी explanation में detail से पढ़ेंगे तो यहाँ पे तीन cases बान रहे हैं at mean position O and extreme position A and extreme position B यह तीन cases को हमने यहाँ पे discuss करना है तो सबसे पहले देखेंगे हम इसकी mean position को कि यह वाली जो हमारे पास mean position है जिसको हमने नाम के दिया हुआ है O का इस position पे इस bob की क्या condition होगी इंदा equilibrium जाहरी सी बात है यहाँ पे कोई भी force act नहीं का रही है तो यह क्या है equilibrium है इंदा equilibrium position mean position जिसे हमने नाम दिया हुआ है O the net force is zero and thus bob is stationary यहाँ पे देखें कोई भी force इस bob के उपर act नहीं का रही है जब इसको पर कोई force act नहीं करेगी its mean यह क्या है stationary है यह कहीं भी move नहीं करेगा अब हमने क्या करना है at extreme position A जो हमने extreme position A नाम दिया हुआ है if we bring the bob to extreme position A अगर हम क्या करते है इस bob को extreme position A तक move करवाते है तो तो देन वहाँ पे क्या होगा the net force is not zero अब यहाँ पे net force zero नहीं होगी जैसा कि हमने last वाले topic में simple spring system वाले में किया था कि जब हम spring को extreme position पे ले के जाते थे यहाँ पे भी जब हम इस bob को extreme position A पे लेके जाएंगे तो यहाँ पे भी इसके अंदर बैटा जी एक restoring force store होगी जो force इसी यहाँ पे रुकने नहीं देगी बलके जब हम इसको छोड़ेंगे तो यह move करेगा towards this mean position तो हम कह सकते हैं कि the net force is not zero there is the net force is not zero there is no force acting along the string as tension in the string अब एक और चीज़ है यहाँ पे यहाँ पे आप देखें कि जो हमारे पास tension T की बात है यह string की tension है T इसकी direction में हमारे पास कोई भी motion नहीं होगी यह जो बोब है यह move करेगा just towards the mean position अब इस direction में कोई भी इसकी force नहीं होगी और नहीं यहाँ पे कोई भी motion होगी यहाँ पे देखें अगर इस mass के weight की बात की जाए तो इस mass का weight downward act कर रहे जिसको हमने नाम दिया हो है wg अब इस mass को हम क्या करेंगे mg w is equal to mg अब यह mass को हमने दो component में resolve कर लेना है एक हम इसको कहेंगे mg cos theta and second हो गया mg sin theta अब mg cos theta जो component है वो along the tension T है तो क्यूंके T और mg cos theta दोनों parallel है तो लहाजा इस direction में जो forces होगी वो क्या हो जाएंगी cancel होगी अब इस bob की motion just होगी इस mg sin theta की वज़े से जो किसकी तरह move करेगा towards the mean position तो यहाँ पर हम कह सकते हैं cancel the component of the weight mg cos theta यह वाला जो mg cos theta है यह component हमारे पास क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा due to tension of the string hence there is no motion along this direction तो इस direction में कोई भी motion नहीं होगी the component of the weight mg sin theta is directed towards the mean position and act as the restoring force अब यहाँ पर देखें आप mg sin theta यह किसकी तरह है towards the mean position और यह restoring force जो force इसको यहाँ पर बोब को रुकने नहीं देगी यह force इसको move करवाएगी towards the mean position और वो किसकी वज़े से होगा कौन से component की वज़े से होगा वो mg sin theta की वज़े से होगा अब देखें due to this force इस force की वज़े जो इसे हम नाम दे रहे है restoring force due to this force the bob starts moving towards the mean position तो यह restoring force की वज़े से जो बोब होगा आपका A से O की तरह move करना शुरू कर देगा अब third case है इसका at extreme position B अब जब बोब यहां से move करेगा तो यहां पर आके बोब रुकेगा नहीं वो दो reasons की वो दो reason क्या हो सकती है एक तो यह है कि जब मैस आपका यहां से move करेगा तो उसके अंदर maximum velocity होगी जो maximum velocity उसे इस point पर रुकने नहीं देगी और दूसरा due to energy वो जो आपका बोब होगा वो position O यानि जिसे हमने extreme mean position का नाम दिया वह यह वाली mean position पर रुकेगा नहीं बलकि वो क्या करेगा इससे भी आगे move कर जाएगा जिसे हम बाद में नाम दे देते हैं B position यानि उसकी extreme position अब एक चीज़ यहां पर आपने note करनी है वो यह है कि जब यह बोब यहां से इस तरह move करेगा restoring force की वज़े से तो इसके बाद जब यह जाएगा तो restoring force की direction इस तरह हो जाएगी अब restoring force उसको फिर खेंचेगी किस की तरफ mean position की तरफ जब mean position की तरफ restoring force उसको act कर रही होगी तो इस सारी सुर्टे हाल के अंदर यह होगा कि उस bob की velocity decrease होती जाएगी जब उसकी velocity decrease होती जाएगी तो फिर आइसा इसा क्या होगा कि इसका जो circle है यह वाला two and four motion वाला यह आइसा इसा से काम होता जाएगा जब velocity बिल्कुल ही zero हो जाएगी तो bob आपका again इस position पे आके रुक जाएगा mean position पे due to decrease in velocity तो extreme position B के अगर हम बात करें तो similarly like A extreme position जैसा हमारे पास A extreme position पे होगा बिल्कुल यही phenomenon हमारे पास क्या होगा at position B तो मैंने लिखा होगा similarly this motion repeats from position B to towards mean position O अब इसके conclusion देखना हमने जो last पे हमने result निकाला है result हमें इस सारी diagram से और इस सारी position से क्या मिलता है तो conclusion बिटा इसका यह है कि it is clear from the motion of the bob that the speed of bob increases while moving from A to O के जब आपका bob A से O की तरफ move करता है तो उसकी speed क्या हो जाती है increase हो जाती है उसकी speed बढ़ जाती है due to restoring force due to restoring force which acts towards the O जो के restoring force उसकी move उसे act करवाएगी towards the mean position O it follows that it follows that the acceleration of bob is always towards mean position अब इस सारी सुरते हाल से हमें यह पता जार रहा है कि जितना भी हमारी bob की motion हो रही है वो किसकी तरफ है towards the mean position तो that is the point जो आपने समझना है कि simple harmonic motion की जो basic property है वो ही यह है कि जो body move कर रही होती simple harmonic motion में उसकी motion towards the mean position होती है तो hence we can say that simply the motion of simple pendulum is simple harmonic motion तो इस सारे से हमें यह पता चला कि क्योंके bob की motion ही mean position की तरफ है तो हम कह सकते हैं कि हमारा एक जो simple pendulum है वो भी simple harmonic motion से execute करता है तो यही हमने चीज प्रूफ करने थी कि क्या हमारा जो simple pendulum है वो simple harmonic motion के साथ execute करता है या नहीं करता है अब इसके अगर time period की बात की जाए तो time period क्या है कि यह वो let's suppose यहां से start लेता है ए पोजिशन से और यहां से move करता हो बी ता करता है और बी से फिर move करता हो वो ए ता करता है तो यह इसका a complete cycle है और इसे a complete cycle करने के लिए जितना time required होगा वो time इसका क्या कहलाएगा time period कहलाएगा तो definition time period की यह है the time taken by a body to complete one vibration यह वाला जो bob है यह वाली जो body है इसको अपना complete cycle करने के लिए जितना time लेगेगा is called time period and it is denoted by t और formulas का यह लिखा हुए t is equal to 2 pi l over g under root अब यहां पर एक चीज मैं आपको जो बताना चाहरा हूँ वो यह है वो आपने समझनी है कि क्या यह वाला जो angle मान रहा है हमारे पास अगर इस angle को मैं 10 degree से बढ़ा दूँ अगर यह angle हमारा 10 degree से बढ़ जाएगा तो देन यह इसकी motion जो होगी नोटा simple harmonic motion यह उस वक्त तक हमारा simple pendulum simple harmonic motion को execute करेगा जब तक इसका angle theta जो है वो less than 10 degree होगा यह बात आपने समझनी है और याद रखने है इसको कि simple pendulum उस वक्त तक simple harmonic motion से execute करेगा जब तक इसका यह वाला angle less than 10 degree होगा अगर less than 10 degree से ज्यादा हो जाता है अगर इसका angle 10 degree से ज्यादा हो जाता है तो फिर इसकी motion में curve आ जाएगी ठीक है और अगर curve आ जाएगी तो फिर यह simple harmonic motion की characteristics से बाहिर हो जाएगी क्यूंकि simple harmonic motion हमें यह बताता है कि एक point के to end flow यानि एक point के आगे पीशे move करना है तो एक linear होती है एक line बान रहे होती है simple harmonic motion के अंदर और अगर हम इसका angle let's suppose यहां पर बढ़ा देते हैं तो फिर यह line ने बनेगी बलके एक बहुत बड़ी curve बन जाएगी जिसकी वज़ा से इसकी motion अब simple harmonic motion नहीं रहेगी बलके यह इसकी motion हमारे पास simple oscillatory motion आप कह सकते हैं अब यहां पर एक quiz के तोर पर मैं आपको mcqs बताता हूं कि paper में आपस यह mcqs पूछा जा सकता है हमने पड़ा time period का formula होता है t is equal to 2 pi l over g under root अब pi और 2 यहां पर constant term है और g का gravitational constant वह भी हमारे पर constant term है तो l जो है जो हमारी length है जोえば c string की length है जिसके साथ आपका bob क्या हवा हुआ pace हुआ है अब question यह है के अगर इस length को l को मैं क्या कर देता हूं double कर देता हूं length अगर l से में क्या कर देता हूं 2L कर देता हूं तो फिर जो हमारे पर time period होगा जिसे मैंने t' से denote किया हुए पाई इन्टू एल ओवर जी अंडरूट अब यह सारी चीज किसके कोल होती है टी के कोल होती है तो टी प्राइम इस एक्वल टू अंडरूट टू और यह उरिजिनल जो हमारा टाइम प्रियड फार्मूले वाला है अब यहां पर यह चीज आपने समझनी है कि अगर हम उसकी लेंथ को डबल करेंगे तो उसका टाइम प्रियड भी क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा इंक्रीज हो जाएगा और सिमिलरली अगर हम उसकी लेंथ को डिक्रीज करेंगे तो उसका टाइम प्रियड भी क्या हो जाएगा डिक्रीज हो जाएगा आज तक का हमारा यही तक नेक्स लेक्चर में